दोस्तों, आज मैं आपके साथ अपनी बहुत ही यूनिक और बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो कि vratspecial है। तो चलिए इसे देखते हैं क्या है इसमें। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ रेनू। renukirasoyi में आप सबका फिर से स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ, जिससे कि हमारी हर नई अपडेट आपको मिलती रहे। आज मैं बनाने वाली हूँ अंगूर की खट्टी और एकदम तीखी चटनी, जो कि व्रत में खाई जाती है। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक हरी मिर्च को बारीक पीसेस में कट कर लिया है और ये जो अंगूर है उन्हें मैंने इस तरीके से कट किया है, यानी कि एक अंगूर को हमने टू पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो सबसे पहले हमें एक पैन या कढ़ाई लेनी है और उसे हीट करना है। जब पैन गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून ऑफ देसी घी। आप चाहें तो इसे ऑयल में भी बना सकते हैं, बट देसी घी में बनाना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम व्रत के लिए बना रहे हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर डालूंगी थोड़ा सा जीरा। अगर आप नहीं खाते हैं तो स्किप करें। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी हरी मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। जीरा और हरी मिर्च को हमें अच्छे तरीके से भूनना है। ध्यान रखें हमें गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखना है। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे grapes. grapes के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून ऑफ शुगर। क्योंकि ये जो अंगूर मैंने यूज़ किए हैं ये ज़्यादा खट्टे नहीं हैं, तो मैंने वन टेबलस्पून यूज़ किया है। और इसमें यूज़ करेंगे हम हाफ टी स्पून सेंधा नमक, जो कि व्रत में खाया जाता है। नमक और शुगर दोनों ही इसमें ऐड करना बहुत ज़रूरी है। ये इस चटनी के टेस्ट को बैलेंस करेंगे। अब हमें इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करना है। दोस्तों, ये चटनी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में, और क्योंकि ये vratspecial है तो आप एक, आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। इसे बीच-बीच में चलाते रहना है, वरना क्या होगा कि जो grapes हैं वो बर्तन के तले पर लग जाएंगे और उसमें कड़ाहट आ जाएगी। तो इसलिए मैं इसे चलाती रहूँगी। लगभग एक से दो मिनट के लिए इसे इसी तरीके से चलाना है। उसके बाद हम इसे ढककर पकाएंगे। अब मैं इसे ढककर रख दूंगी, कम से कम दो मिनट के लिए इसे पकने देना है।
दो मिनट हो चुके हैं और ये देखिए, ये गलना स्टार्ट हो चुके हैं grapes. हमें इसे एक बार फिर से चलाना है, जिससे कि हमें दोनों तरफ से इनको अच्छे तरीके से पका सकें। और अब इसे फिर से हमें ढकना है और फिर से दो से ढाई मिनट के लिए इनको पकाना है। तो ये देखिए, grapes एकदम से पककर तैयार हो चुके हैं। जो चटनी है हमारी वो तैयार हो चुकी है। अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकालेंगे। यहाँ पर मैंने चटनी को सर्विंग बाउल में निकाल लिया है। ये देखिए, अब मैं इसमें ऊपर से थोड़ी सी काली मिर्च डाल दूँगी, यानी कि काली मिर्च का पाउडर, और इसी के साथ मैं यहाँ पर डालूँगी नींबू। ये नींबू इस चटनी को बहुत ही अच्छा टेस्ट देगा, इसके टेस्ट को इन्हेंस कर देगा। तो लीजिए दोस्तों, तैयार है angoor की खट्टी मीठी और तीखी चटनी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। अगर आपने अब से पहले इसे नहीं बनाया है तो इस बार ज़रूर बनाएं और ये ज़रूर बताएँ कि आपको ये कैसी लगी रेसिपी। ये देखिए, मेरा एक ये सजेशन है कि आप इस चटनी को थोड़ी देर के लिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए रखें, उसके बाद इसे सर्व करें, क्योंकि जितनी ये चटनी ठंडी होती है इसमें उतना ही अच्छा टेस्ट आता है। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही यूनिक रेसिपी है, बहुत ही सिंपल रेसिपी है।